कालाखेत साटिया बस्ती बालागंज से दो लोगों को लोडिंग वाहन से चौदह कट्टे चावल और गेहूँ के पकड़े। दो लोगों पर कोतवाली पुलिस ने की कार्रवाई। मंदसौर कोतवाली पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर कालाखेत साठिया बस्ती बालागंज रोड से शंकर पिता रूपचंद राठौर निवासी पताशा गली धान मंडी मंदसौर, मनीष कोठारी निवासी बड़ा चौक मंदसौर को सरकारी गेहूँ एवं चावल के चौदह कट्टे के साथ पकड़ा गया, जिसमें कोतवाली पुलिस ने बुधवार को बताया कि आरोपी को अवैध तरीके से राशन के गेहूँ व चावल बेचने जाते पकड़ा गया है। पुलिस ने दोनों आरोपियों के खिलाफ अपराध क्रमांक पाँच सौ अठहत्तर दो हज़ार बाईस धारा तीन सात आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 के तहत कार्रवाई की। मंदसौर जिले में लगातार सरकारी गेहूँ एवं चावल की कालाबाजारी की जा रही है और लगातार पुलिस द्वारा एवं खाद्य विभाग द्वारा कार्रवाई की जा रही है। मंदसौर के नाहरगढ़ थाना क्षेत्र में भी कुछ दिन पहले एक ट्रक को कीचड़ में फंस गया था, जिसमें बड़ी संख्या में सरकारी चावल पकड़े गए थे लोगों के माध्यम से, जिस पर पुलिस ने कार्रवाई की थी। खाद्य विभाग के माध्यम से और मंदसौर के प्रतापगढ़ पुलिया नलवाया परिवार भी सरकारी चावल की कालाबाजारी करने का कार्य कर रहे हैं। लगातार इस तरह की कार्रवाई मंदसौर जिले में की जा रही है। यह जानकारी कोतवाली थाना प्रभारी अमित सोनी द्वारा बुधवार को दी गई। बताया कि देर रात को यह कार्रवाई की गई थी।
ये थाना कोतवाली के कालाखेत की घटना है। यहाँ पर थाना कोतवाली को सूचना मिली थी कि जो पीडीएस का राशन है अवैध रूप से ले जाया जा रहा है, जिस पर से तत्काल कोतवाली पुलिस द्वारा कार्रवाई करते हुए उसमें एक लोडिंग वाहन पकड़ा है, जिसमें करीब चौदह कट्टे राशन होना पाया गया है, जिस पर से उसमें वैधानिक कार्रवाई की गई है।